नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर, रिया सिन्हा आपके साथ है। प्राथमिक शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया में काउंसलिंग के डेट्स को चेंज कर दिया गया है, यानी कि शेड्यूल में चेंज किया गया है। आपको बताएं कि नगर निकायों में काउंसलिंग के डेट जो हैं वो है 5 जुलाई और 6 जुलाई को। दो दिनों में काउंसलिंग की जाएगी नगर निकायों में। वहीं अगर पंचायत निकाय की बात करें तो पंचायत में 12 जुलाई को यह शेड्यूल किया गया है, यानी कि 12 जुलाई को पंचायत में काउंसलिंग की जानी है। इसके अलावा अगर हम दिव्यांग अभ्यर्थी की बात करें तो उनके काउंसलिंग की डेट अगस्त में फिक्स की जाएगी। फिलहाल प्रॉपर डेट नहीं बताया गया है, महीना बताया गया है, वो है अगस्त का। आपको बता दें कि प्राथमिक शिक्षक, प्राथमिक और मध्य विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति के जो पद है वो है नब्बे हज़ार सात सौ बासठ, यानी कि नब्बे हज़ार सात सौ बासठ शिक्षक बहाल किए जा रहे हैं। और शिक्षक नियोजन प्रक्रिया में लगातार आरोप लग रहे थे, जिसकी वजह से यह निर्णय लिया गया है कि सभी चीज़ों को ढंग से किया जाएगा और कोई भी गड़बड़ी इस बार नहीं देखने को मिलनी चाहिए। इसको लेकर विभाग एफआईआर दर्ज करने को भी तैयार है, यानी कि कोई भी अभ्यर्थी या फिर कोई भी फर्जी शिक्षक बहाल होने की कोशिश करता है तो उसके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज किया जा सकता है। आपको बताएं कि गड़बड़ी अगर आप करेंगे तो आपको जेल भी जाना पड़ सकता है, साफ तौर से विभाग के द्वारा यह चीज़ें कह दी गई है। अगर हम आपको डेट डिटेल में बताएं तो नगर निकाय में काउंसलिंग के डेट जो हैं, शिक्षा विभाग की तिथि में जो संशोधन हुआ है उसके अनुसार वर्ग छः से आठ के लिए नियोजन की तिथि है पाँच जुलाई और वर्ग एक से पाँच के लिए नियोजन की तिथि है छः जुलाई की। वहीं प्रखंड नियोजन इकाई में काउंसलिंग के लिए वर्ग छः से आठ के लिए प्रखंड नियोजन इकाई में काउंसलिंग है सात जुलाई को। वर्ग एक से पाँच के लिए प्रखंड नियोजन में इकाइयों में आठ जुलाई को काउंसलिंग के डेट रखे गए हैं। पंचायत नियोजन इकाई में काउंसलिंग के डेट जो है वो बारह को हैं और यहाँ वर्ग एक से पाँच के लिए काउंसलिंग की जाएगी। और अगर हम आपको बताएं तो आपको इन तिथियों को याद रखना पड़ेगा। काउंसलिंग डेट में थोड़ा बदलाव हुआ है और अब पाँच और छः जुलाई को नगर निकायों में काउंसलिंग होगी, सात और आठ जुलाई को प्रखंड नियोजन इकाइयों में होगी और बारह जुलाई को पंचायत इकाइयों में होगी। वही अगर हम बात करें दिव्यांग अभ्यर्थियों की तो दिव्यांग अभ्यर्थियों की अगस्त में काउंसलिंग की जाएगी, जहाँ जहाँ भी उनके आवेदन आए हैं जिन भी इकाइयों में, तो उनकी काउंसलिंग अगस्त में कराने का ठाना गया है। तो फिलहाल यह अपडेट जो है शिक्षक नियोजन प्रक्रिया की काउंसलिंग डेट्स को लेकर था। हमने आपको सारे इन्फॉर्मेशन दिए कि कौन-कौन से इकाइयों में कब कब काउंसलिंग होनी है। हालांकि और भी खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहें, लगातार इसमें जो भी अपडेट आएगा हम आपको ज़रूर बताएंगे। धन्यवाद।